हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं exercise 9.1 question number first. ठीक है, इससे पहले की वीडियो में मैंने आप लोगों को angle of elevation and angle of depression के बारे में बताया था। आज हम class tenth exercise 9.1 question number first solve करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम लोग देखते हैं क्वेश्चन है क्या। A circus artist is climbing a 20 metre long rope which is tightly stretched and tight from the top of a vertical pole to the ground. Find the height of the pole if the angle made by the rope with the ground level is 30 degree. ठीक है, तो ये चीज़ हमें क्वेश्चन में गिवन है, डायग्राम हमारे पास ऑलरेडी बना पड़ा है। सबसे पहले हम लोग समझते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन क्या कहता है, a circus artist is climbing a 20 metre long rope. कोई सर्कल आर्टिस्ट है वो 20 मीटर लंबी रोप पर चल रहा है। तो यानी कि कहने का मतलब क्या है, ये जो एसी हो गई ये हमारे पास क्या हो गई, रोप हो गई। ठीक है, एसी क्या हो गई, रोप हो गई। तो हम लोग यहाँ पर को लिख भी देते हैं, एसी क्या है हमारे पास, एसी है हमारे पास रोप। ठीक है, आगे देखते हैं आगे क्या कहता है। टाइटली स्ट्रेच यानी कि कस के बधी हुई है, and tight from the top of top of vertical pole to the ground. ये हमारे पास कोई वर्टिकल पोल है, इससे कोई 20 मीटर लंबी रस्सी क्या बोलते हैं कसकर बधी हुई है। यानी कि ए बी क्या हो गया हमारे पास, ए बी जो हो गया ये हो गया हमारा पास पोल, क्या हो गया, पोल हो गया। ठीक है, अब आगे देखते हैं आगे क्या है, to the ground. Find the height of the pole. ये जो पोल है इसकी हमने हाइट फाइंड करनी है। हम सपोज कर लेते हैं इस पोल की हाइट हमारे पास क्या है, एच है। हम मान लेते हैं इस पोल की हाइट क्या है, एच है। If the angle made by the rope with the ground level is 30 degree. ये जो हमारे पास रोप है ये ग्राउंड लेवल से कितने डिग्री का एंगल बना रहा है, 30 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो ये क्या हो गया, ग्राउंड हो गया। तो हमसे कहता है क्या बोलते हैं, जो ये पोल है पोल की हाइट फाइंड करो। तो देखो आ, सबसे पहले हमें रिलेशन पता है ए बी अपॉन ए सी, हम लोग लेते हैं ए बी अपॉन ए सी। तो मैंने आप लोगों को बता रखा है पंडित भोले प्रसाद हर हर बोले, ये याद करने की ट्रिक होती है ट्रिग्नोमेट्री रेशियो को। तो A B upon A C, A B क्या है, परपेंडिकुलर है, और ए सी क्या है, हाइपोटेनियस है। तो आपको लिख देता हूँ परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस हमें किस चीज़ में मिलता है, साइन पाई मिलता है। तो मैं यहाँ से लिख सकता हूँ A B upon A C equal to sine theta, यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस किस में होता है, साइन थीटा पे होता है। तो ए बी क्या है, एच अपॉन ए सी कितना है हमारे पास, 20 है, इक्वल टू साइन थीटा की जगह क्या है, थर्टी डिग्री है, तो इसकी जगह हम थर्टी डिग्री रख देते हैं। तो ये हो गया कितना, h upon twenty equal to sine thirty की वैल्यू कितनी होती है, वन अपॉन टू होती है। हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो two h is equals to कितना हो गया, ट्वेंटी हो गया, और एच इक्वल टू ये इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, इक्वल टू के इधर हो गया तो क्या आ गया, डिवाइड हो गया, ट्वेंटी डिवाइडिंग बाई टू, ये कितना आ गया हमारे पास, टेन मीटर आ गया। यानी कि जो पोल है, पोल की हाइट कितनी आ गई, टेन मीटर आ गई। तो बड़े आसानी से हमने क्या बोलते हैं, ट्रिग्नोमेट्री रेशियो की हेल्प से हमने एक्सरसाइज 9.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सॉल्व करा। आगे मैं आप लोगों को इससे रिलेटेड, इस एक्सरसाइज से रिलेटेड और क्वेश्चन बताऊंगा। धन्यवाद।